किसान साथियों, नमस्कार। आप सबको पता है कि हमारे हर एक वीडियो में आपको वेस्ट डी कंपोजर वो नए किसानों से हर प्रकार की जानकारी मिलती रही है। आज हम आपको वेस्ट डी कंपोजर के साथ नए किसान जो जुड़े हैं, जिन्होंने कम ही समय में पहली बार वेस्ट डी कंपोजर का उपयोग करके घरेलू उत्पादों का समावेश करके जो परिणाम प्राप्त किया है और इनके फार्म पर क्या-क्या फसलें हैं और क्या-क्या उत्पाद इन्होंने बनाए हैं और बनाकर कौन से उत्पाद आपने इस्तेमाल किए हैं, इनसे थोड़ा सविस्तार अपन जानेंगे और आपसे मैं मिलवाने जा रहा हूँ जो कि राजस्थान के भोपालगढ़ तहसील के एक छोटे से गाँव के रहवासी एक युवा साथी कुछ जैविक खेती की ओर आने का विचार करके इस तरह आप जो बैरल देख रहे हैं, इसके अलावा थोड़ी सी दूरी पर इन्होंने और भी कई तरह के उत्पाद बनाए हैं। अब आपको सीधा ले चलते हैं इन्हीं के पास, ये आपको बताएँगे आपने क्या-क्या बनाया और कौन सी फसल में इस्तेमाल किया और क्या परिणाम रहा। मैं सबसे पहला जानना चाहूँगा आपका नाम और पता।
नमस्कार सर, मेरा नाम भागीरथ है, गाँव रामपुरा, तहसील भोपालगढ़, जिला जोधपुर, राजस्थान से हूँ मैं।
आपने भागीरथ जी वेस्ट डी कंपोजर का उपयोग कब से चालू किया?
ये सर जी वेस्ट डिकम्पोजर का मैंने स्प्रे में इस्तेमाल किया था पहले, जो कि आपने वो नाइट्रोजन हमारे को उपलब्ध कराया था, वो इस्तेमाल किया मैंने सौंफ में सर जी।
सौंफ की फसल में नाइट्रोजन का इस्तेमाल करने से जो कि घर पे तैयार किया गया था, वो इस्तेमाल करने के कितने दिन बाद आपके फसल में हरापन दिखा आपको?
यही तीन चार दिनों में हरापन दिखने लग गया सर।
जो हमारे द्वारा बनाया गया प्राकृतिक नत्रजन नाइट्रोजन वो आपने इस्तेमाल किया, पहले की फसल में और इस, इस घोल के इस्तेमाल करने के बाद आपको कितना परिणाम रहा? आप कुछ आंकड़ों में बता सकते हैं? 20%, 50%, 30% ऐसे?
मेरे को यह लग रहा है साठ परसेंट या सत्तर परसेंट का मेरे को ये रिजल्ट दिख रहा है सर।
आपने रसायन छोड़ा, पिछले साल और इस बार भी आपने रसायन का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया सौंफ की फ़सल में और आपने पहली बार घरेलू उत्पाद जो कि हमसे प्राप्त करके नाइट्रोजन, किसान मित्रों बता दूँ, नाइट्रोजन हमने ग्लिरिसीडिया से बनाया था, जिसकी पत्तियों में बहुत ही ज़्यादा क्रूड प्रोटीन और नाइट्रोजन पाया जाता है। भागीरथ जी ने इसका स्प्रे किया और आप बता रहे हैं कि तीसरे से चौथे दिन इनको बहुत बढ़िया परिणाम आया। भागीरथ जी, आपने अपने फार्म पर और क्या उत्पाद कुछ बनाए हैं? किसान भाई आपसे जानना चाहेंगे।
यही बना एक तो ये जीवामृत बना हुआ है।
अच्छा, आपने ये 200 लीटर बैरल में जीवामृत बनाया है, इसमें क्या क्या मात्रा ली थोड़ा बताएँगे, ताकि किसान भाई और भी जो कोई आपका वीडियो देखे और जो नए हैं आपकी इस विधि को समझकर जानकारी लेकर वो भी बनाए, ताकि उन्हें भी रसायन से मुक्ति मिले।
इसमें सर जी जो यूज़ किया हुआ है इसमें हो गया ये दस किलो तो ये हो गया गाय का गोबर।
दस किलो गाय का गोबर,
और एक किलो हो गया ये दाल।
एक किलो बेसन का आटा जी,
हम्म। आटा हो गया और इसमें और हो गया गौमूत्र हो गया।
दस लीटर गोमूत्र और
हम्म। और इसमें क्या डाला? गुड़।
गुड़, पीपल की मिट्टी।
पीपल की मिट्टी।
किसान साथियों, भागीरथ जी इस जैविक खेती में आज पहली बार जीवामृत बनाया है। सारी चीज़ें उनको उत्पाद में याद नहीं है, कुछ चीज़ें इन्होंने बताई, बहुत अच्छा लगा। मैं फिर से बता देता हूँ कि भागीरथ जी ने जो हमारे मात्रा बताई, उस मात्रा के अनुसार 200 लीटर बैरल के अंदर पहले वेस्ट डीकम्पोजर बनाया, जिसके अंदर 2 किलो गुड़ डाला था। उसके बाद आपने वेस्ट डीकम्पोजर के अंदर गुड़ के पूरे घुल जाने के बाद 10 किलो देसी गाय का गोबर, 10 लीटर देसी गाय का गोमूत्र, 1 किलो चने की दाल का आटा और मुट्ठी भर या दो मुट्ठी भर पीपल के नीचे की मिट्टी, इन सब का समावेश करके आज भागीरथ जी बता रहे हैं 10 दिन हो गए हैं। और इसका उपयोग आपने कौन सी फसल के ऊपर किया है भागीरथ जी?
जीरे में किया सर।
जीरे में क्या इस जीवामृत और फंगीसाइड जो आपने बनाया है उसका जीरे में क्या परिणाम रहा?
बहुत अच्छा परिणाम मिला सर मेरे को ये जीरे में।
आपने जो फंगीसाइड बनाया वो फंगीसाइड क्या उत्पाद था, किससे बनाया फंगीसाइड?
वो फंगिसाइड छाछ से बनाया।
छाछ से बनाया। और अंदर कुछ मिलाया आपने?
हाँ अंदर वो तांबा मिलाया था।
अच्छा, आपने तांबे के पात्र उस पुरानी लस्सी के अंदर छाछ के अंदर मिलाकर रखा था। छाछ कितने दिन पुरानी आपने उपयोग की?
सत्रह अठारह दिनों की हो गई।
आपने ऐसा महसूस किया कि फंगस का नियंत्रण हुआ, ये स्प्रे करने के तीन दिन बाद आपको महसूस हुआ।
पुरानी। हम्म।
बहुत ही बढ़िया जानकारी दी। और आपने एक राजस्थान में पाया जाने वाला एक ऐसा वृक्ष जिनके कांटे बहुत जहरीले होते हैं, जिसे हिंगोनिया कहते हैं। किसान मित्रों के लिए हमने इसकी जानकारी पहले भी जुटाई थी और मैं इसका फल आपको दिखाना चाहूँगा कि भागीरथ जी ने इस बार इस हिंगोनिया के फलों का एक्सट्रैक्ट बनाकर जो भी उत्पाद स्प्रे में काम में लिया, उसमें ये इस्तेमाल किया। भागीरथ जी, आपने जो हिंगोनिया एक्सट्रैक्ट बनाया, इसका आपने जो उपयोग किया, क्या कुछ इसका आपको खास परिणाम दिखा?
बिल्कुल परिणाम जोरदार देखा इसमें सर।
इसका क्या परिणाम रहा? क्योंकि ये राजस्थान के मरुस्थलीय इलाकों का पौधा है और हर जगह ये पाया जाता है। किसान भाइयों, आपको फिर से बता दूँ, यही हिंगोनिया जो है, पहले जब पुराने लोग जब सरफ, डिटर्जेंट और साबुन का प्रचलन नहीं था, ये आर्टिफिशियल चीज़ें नहीं हुआ करती थी, तो हमारे राजस्थान के किसान जो कि पूर्वज इस हिंगोनिया को घिसकर कपड़े धोया करते थे। कैसा भी उस कपड़े के ऊपर मैल, दाग या छींटा लगा हुआ होता, वो साफ हो जाता। तो इस एक्सट्रैक्ट का उपयोग करने से भागीरथ जी बता रहे हैं क्या परिवर्तन रहा?
बहुत अच्छा परिणाम मिला सर इसको।
एक तो फसल में चमक आई और पत्तियों के ऊपर ये गोल चिपक गया।
चमक आई और चिपक गया।
जी बहुत बढ़िया भागीरथ जी, आपने बहुत ही बढ़िया जानकारी दी और भी आपसे किसान भाई जुड़ेंगे, आपसे सीखेंगे। मैं सभी किसान साथियों को निवेदन करना चाहूँगा, चलते चलते आप हमारे चैनल पे जुड़े रहिए, देखते रहिए मेरी माटी मेरा गाँव चैनल। आपको हर समय बदलते किसानों की कहानी, नए किसानों की कहानी इस वीडियो के माध्यम से आज आपको भागीरथ जी से मिलाया। अगले वीडियो में आपको और नए किसान मित्रों से मिलाऊँगा जो कि जैविक खेती में आएँगे या कर रहे होंगे। धन्यवाद।